गुड इवनिंग सभी लोगों को। ट्रेड के ऊपर डिस्कशन आज के सेशन में नहीं करेंगे हम लोग। ENTRY फॉर्मेशंस को लेकर के कुछ चीज़ें हम आपको बताएंगे, उसको लेकर के अपना ये आज का सेशन होगा एंट्रीज के प्रोस्पेक्टिव से। और तीन टॉपिक जो कि रहेंगे मस्ट टॉपिक्स हैं, इसको भी आज के सेशन में हम लोग क्लियर करेंगे। फर्स्ट तो होगा understanding market structure through volume swing analysis. Second है strength and weakness, how to analyse volume in tradings. तीन कॉन्सेप्ट्स हैं, इन तीनों ही कॉन्सेप्ट को देखेंगे। समय मिलेगा तो तीनों जो अपने लॉज होते हैं, law of supply and demand, law of cause and effect, law of effect versus result. तो अगर समय मिलता है तो, क्योंकि हमें नहीं लग रहा है कि फर्स्ट जो थ्री टॉपिक्स हमने बताए इसको लेकर के यही थोड़े से बड़े होंगे, मे बी वो जब डिस्कस करेंगे तो देखते हैं क्या के हिसाब से समय निकलता है, क्या समय जाता है उसके ऊपर। पंकज जी अभी जस्ट अभी स्टार्ट किया है, ठीक है, तो ध्यान से सभी लोग इस चीज़ को सुनिएगा। बेसिकली हम लोग एंट्रीज पर फोकस रखेंगे और एंट्रीज के पैटर्न्स को देखेंगे, लेकिन उससे पहले जितने टॉपिक्स हमने बताए ये सारे के सारे ज़रूरी हैं, उसको जितना हो सके उतना प्रैक्टिस करना, पहली चीज़। दूसरा, मेरे पास एक दो मैसेज आए हैं, ज़्यादा नहीं, आ, सनी का मैसेज है, सर क्लास बहुत स्लो चल रही है, फास्ट कब होगी? एक मैसेज मेरे पास ये था। सनी का जो मैसेज मेरे पास आया ना, इसने हो सकता है सनी ने मैसेज किया हो, लेकिन ये सारी चीज़ें आप लोगों के भी मन में चल रही हो, पॉसिबिलिटीज़ हैं, हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। मेरा जो प्रोसेस होगा ना क्लास का, ये मान के चलो ये स्लो प्रोसेस ही है। इस चीज़ को थोड़ा सा समझो आप, ये क्यों क्यों स्लो है, हमारे लिए बेहतर क्या होगा, मेरे लिए क्या अच्छा होगा कि हम जितनी जल्दी हो सके आप लोगों को पढ़ा के वो ख़त्म कर दें, मेरे लिए तो यही अच्छा होगा लॉजिकली जो हमें समझ में आ रहा है। क्या अच्छा, जल्दी जल्दी से जल्दी हम लोग हम हम आप लोगों को आउट करें, दूसरे लोग आ जाएं। क्या हमें अच्छा लग रहा है कि हम आपको दो या तीन महीने तक बैठा करके रखे हैं और एक एक चीज़ के ऊपर डिस्कशन कर रहे हैं? हमारे लिए क्या अच्छा है? आजकल मार्केट में क्या हो रहा है, आप कहीं भी जाओ पढ़ लें, पहले पैसे ले लिए जाते हैं, जल्दी ही जल्दी उसको निपटाया जाता है। कितना आप तीन दिन दो दिन, आजकल तो इतना भी टाइम नहीं लगता, वो तो रिकॉर्डेड वीडियो आपको दे देंगे, आप देखो, जो समझ में आए समझो, नहीं समझ में आए ना समझो, ट्रेड करो ना करो आप जानो, आपका काम जाने, हमसे मतलब नहीं है। कुछ ऐसा एटीट्यूड होता है, आप किसी को भी ले लो। ये सारी चीज़ें हम डिस्कस इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये क्वेश्चन मेरे पास आया, तो ये खुद से सोच करके देखो कि हमारे लिए, मेरे लिए, मेरे पर्सनल मेरे लिए क्या सही होगा कि जल्दी से जल्दी हम आप लोगों को आउट करें, दूसरे लोग हैं और भी तो काम है मेरे पास, हम क्यों सैटरडे संडे शाम को आकर के यहाँ एक डेढ़ घंटे दो घंटे बैठ करके लेक्चर देते हैं, उस बीच हम कोई और भी काम कर सकते हैं। लेकिन ये मेरे लिए अच्छा होगा, मेरे लिए यही अच्छा है।
कि हम जल्दी से जल्दी ख़त्म करें। आपके लिए क्या अच्छा है? जो क्वेश्चन आपका है ना कि बहुत स्लो चल रहा है, मेरे लिए अच्छा है कि जल्दी से जल्दी निपट जाए, ख़त्म हो जाए, उसको हम फास्ट करते हैं और हम ऐसा कर भी सकते हैं। लेकिन फिर से वही सवाल है, आपके लिए क्या सही और क्या अच्छा है। अगर हम आपको किसी भी एक फॉर्मेशन, आपको याद होगा लास्ट वीक हमने आप लोगों को एंट्रीज की एक फॉर्मेशन बताई थी। उस फॉर्मेशन का हमने कहा कि पूरी वीक प्रैक्टिस करो, इसकी पूरे वीक प्रैक्टिस करो। हमने तो बता करके ख़त्म कर दिया, हम चाहते तो दूसरे दिन आपको नया चैप्टर पढ़ा देते, उसके तीसरे दिन नया चैप्टर, पांचवें दिन नया चैप्टर, हफ्ते भर में आपकी क्लास खत्म। इससे आपको क्या मिला? आपको तो प्रैक्टिस का टाइम ही नहीं मिला। कोई भी फॉर्मेशन अगर हम आपको समझा रहे हैं तो क्या वो इफेक्टिव है? ऐसा तो नहीं है कि हम कुछ भी बता करके आपको आगे की तरफ निकाल दे रहे हैं। अगर ऐसा है तो, तो गलत बात है, ये तो चीटिंग हो गई एक तरह की। अगर हम कोई फॉर्मेशन आपको बता रहे हैं तो हम ये आपसे उसी समय बोल रहे हैं कि लाइव मार्केट में इसकी प्रैक्टिस करना, बैक टेस्ट मत करो, फॉरवर्ड टेस्टिंग करो, लाइव मार्केट में प्रैक्टिस करो। कुछ भी क्वेश्चन उठते हैं, कुछ भी रहता है तो वो सारे क्वेश्चन आंसर आपके लाइव मार्केट के होंगे, वो जेन्युइन क्वेश्चंस होंगे। तो ये रीज़न है इसको इतना स्लो आपको जो फील होता है ना, ये यही वजह है इसकी। एक या दो फॉर्मेशन की पूरी वीक प्रैक्टिस चल रही है, फिर कोई फॉर्मेशन दे रहे पूरी वीक उसकी प्रैक्टिस चल रही है, इसके बाद में सिलेबस स्टार्ट हो जाएगा, सिलेबस का अपना एक अलग एक महीना जाता है, उसके बाद में फिर हम ट्रेड एग्जीक्यूट करवाएंगे आपसे। आपको पता है सन्नी या बाकी बाकी सभी लोग, शुरू में लगेगा ये कि बहुत स्लो है, लेकिन यकीन मानो क्लास खत्म हो जाने के बाद में आपको यही महसूस होगा कि यार हमने ध्यान क्यों नहीं दिया, समय तो उतना गया ही गया। अपने इस बैच में तो करीब तीन चार लोग हैं जो रीज्वाइन कर रहे हैं। कहीं होता है ऐसा कि कोई बैच खत्म करके उसको वापस रीज्वाइन करे, कहीं ना कहीं मन में यही रहता है कि लास्ट टाइम शायद हम पूरा अपना एफर्ट नहीं दे पाए थे, वो क्लास खत्म हो जाने के बाद में पता चलता है अच्छा ये मिस्टेक रही थी, अब से ये नहीं होगा। तो जो भी चीज़ है, मेरा अपना प्रोसेस है, हम ऐसे ही चलेंगे। तो ये आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि आप लोग उसे कैसे लेते हो। धीमे धीमे चलो तो उसको उतना ही अच्छे से ऑब्जर्व करो, उतनी अच्छे से प्रैक्टिस करो। ये तो समय है ना आपका, इसको डिस्कस करो मेरे साथ, जो चीज़ें हम बता रहे हो उसकी प्रैक्टिस करते रहो। बस हमें लास्ट में ट्रेड ही करना है, लेकिन कुछ समय तक रुक जाओ, ट्रेड मत करो, बाद में फिर हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूशन अपना स्टार्ट कर देंगे। इतनी सिंपल सी चीज़ है ये। तो ये प्रोसेस स्लो ही है, स्लो इसलिए है क्योंकि यही इफेक्टिव है, है ना। बाकी आपकी मर्जी। वन टू वन सेशन होते हैं, क्वेश्चन आंसर हो रहा है, लाइव मार्केट में डिस्कशन हो रहा है, ये सारी चीज़ें हो रही हैं। Understand market structure through volume swing analysis. Understand market structure. अभी जो मार्केट स्ट्रक्चर्स हैं इसको अलग अलग लैंग्वेज में बोला जाता है। जैसे कि सबसे बेसिक तो लैंग्वेज आपकी होती है हायर हाई, जिसको कि एच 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 से डिनोट करते हैं। सेकंड होता है अपना लोअर लो। ये क्या होता है, शॉर्ट फॉर्म इसका आप अक्सर देखोगे जो लिखा होता है डबल एल एल एल, और इसके जस्ट आप अपोजिट आ जाओ तो higher high higher high higher low, Higher high higher low, lower low lower high, ये आगे की होती है। इसके बाद में आप one two three, one two three pattern के नाम से भी आपको मिलेगा। एसएमसी में आप चले जाओगे तो इनको बीओएस बोला जाता है, बीओएस या फिर चौक मॉडल। और भी कई सारे हैं, स्विंग हाई, स्विंग लोज, यही सब होते हैं। ये सिर्फ नाम है, सिर्फ नाम है। इनका क्या यूज़ है? क्योंकि तीनों चीज़ें हैं तो एक ही चीज़ है। ये होता क्या है एक्चुअली, यहाँ पर आप ऐसे समझो कि प्राइजेस में high low high low high low high, okay, simple सी चीज़ है ना, बच्चे भी जानते होंगे, इतनी छोटी सी चीज़ है, सभी लोग जानते हैं। अब यहाँ पर देखिए कुछ स्विंग्स अपने बनते हैं, जैसे कि ये वाले स्विंग, इसके बाद में ये वाले स्विंग, इसके बाद में ये वाले स्विंग। अभी हम लोग देख क्या रहे हैं, understand market structure through volume swing analysis. Understand market structure, इसको हाँ मार्केट स्ट्रक्चर भी बोलते हैं। ये जो स्ट्रक्चर्स है ना, ये बाकी के तीन नाम और मार्केट स्ट्रक्चर्स। अब इनके स्विंग्स को हमें रीड करना होगा, हम इसको एनालाइज करते हैं वॉल्यूम्स के थ्रू। तो अभी डाउन साइड में आप ये मान करके चलो कि यहाँ पर आपकी वॉल्यूम्स होती हैं, ओके, और हमने क्या कुछ स्विंग्स मार्क कर लिए। अच्छा, स्विंग रीड रीडिंग जब हम लोग करते हैं, जब भी स्विंग रीडिंग करते हैं तो यहाँ पर ये भी चीज़ देखनी होती है कि प्राइस जो स्विंग्स लगा रहा है, क्या लोज प्रोटेक्टेड हैं या हाइज प्रोटेक्टेड है, लोज ब्रेक हो रहे हैं या हाइज ब्रेक हो रहे हैं। अगर हम लोगों को रीडिंग्स करनी है, स्विंग्स चेक करने हैं, तो कैसे, ये लाइन वगैरह तो कोई भी मार्क कर लेगा, कितना ही आसान होता है ना लाइन मार्क कर लेना। एक एक ऐसे प्राइस ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे, ठीक है, ये हो गया। अच्छा ये स्विंग लग रहा है, ये लो बन गया, ये स्विंग लग रहा है, ये लो हो गया, ये स्विंग है, ये लो पॉइंट, ये तो कोई भी मार्क कर लेगा। अभी इसको रीड कैसे करना होता है, कुछ चीज़ें होती हैं जो कि मेरे ख्याल से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट, हाई प्रोटेक्टेड और लो प्रोटेक्टेड। सेकंड जो होता है अपना हाई ब्रेक और लो ब्रेक। इतनी चीज़ें ज़रूरी होती हैं देखना। किसी भी अगर हमें मार्केट स्ट्रक्चर को रीड करना है तो ये पॉइंट्स देखने ही होते हैं, यही देखने होते हैं एक्चुअली। इसके बाद में प्राइस आपका कॉन्टिन्यूएशंस में है, प्राइस कॉन्टिन्यूएशंस में ट्रेड कर रहा है या फिर यहाँ से आपको कोई रिवर्सल्स देखने को मिल रहे हैं। एक्चुअली जब हम मार्केट स्ट्रक्चर को रीड करते हैं तो हाई से हाई प्रोटेक्ट हो रहा है, लोज प्रोटेक्ट हो रहे हैं, या फिर यहाँ पर लो आपके ब्रेक हो रहे हैं।
लो आपके ब्रेक हो रहे हैं, लोज ब्रेक हो रहे हैं या फिर हाई ब्रेक हो रहे हैं यहाँ से। तो हम क्या देख रहे हैं ना कि मार्केट यहाँ से हम लोगों का हाई ब्रेक करती चली जा रही है, सीधे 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 हाई ब्रेक हो रहे हैं। यहाँ पर देखिए हाईज ब्रेक हो रहे हैं, प्राइस कंटिन्यू हो रहा है। कंटिन्यू की स्पेलिंग क्या हमने लिख दी है, समझ रहे हैं ना? प्राइस आपका कंटिन्यू हो रहा है या फिर इसको कोई रिवर्सल मिल रहा है। तो अभी अभी के जो क्राइटेरियाज हैं इसके अकॉर्डिंग तो प्राइस आपका कंटिन्यू हो रहा है, यहाँ से सीधे कंटिन्यू हो रहा है। रिवर्सल्स का बात है कि जब मार्केट अपने लोस को लगातार डाउन साइड की तरफ ब्रेक करने लगती है इस तरह से, ऐसे, तो भी प्राइस तो आपको कंटिन्यूएशंस में चल रहा है। अब यहाँ पर वॉल्यूम्स किस तरह से हम लोग देखते हैं, जैसे प्राइस आपका हाई पर गया, ये इसको थोड़ा ध्यान से समझिएगा, प्राइस आपका हाई पर गया, ओके, यहाँ से प्राइस इसने लो लगा दिया, यहाँ तक भी ठीक है, एक हाई लगा एक लो लगा। अब प्राइस ने हाई लगा दिया, ये आपको पता कब चलेगा? प्राइस तो ऊपर की तरफ बढ़ रहा है। अच्छा, यही बात है कि लाइव मार्केट में प्रैक्टिस करने का यही एक रिजल्ट आपके पास पॉजिटिव रिजल्ट आएगा। यही छोटे-छोटे रीजन है जो अपना प्रोसेस काफ़ी स्लो होता है। अब हम आपसे बोलते हैं कि यहाँ पर हाई लग गया, ये लो लग गया, ये पता कैसे चलेगा? ये तो बन जाने के बाद में बहुत आसानी से बता दिया जाता है ना कि हाई लगा और ये लो लग गया। तो बन जाने के बाद की पढ़ाई पढ़ाई थोड़ी ना होती है, वो तो एक तरह का वीडियो गेम है, आप खेलते रहो, बड़ा मजा आपको आएगा। एक्चुअल मार्केट में जाओ, बाहर कर दी जाओगे तुरंत। हाई लोस के बाद में जो हाई ब्रेक हो रहा है ना, जब प्राइस आपका ये प्रीवियस हाई ब्रेक कर देगा तब समझ में आएगा ओके एक्चुअली यहाँ पर एक हाई लगा था। हाई ब्रेक होना क्यों जरूरी है, इसीलिए। दूसरी चीज आप देखिए, ये वाला आपका हाई ब्रेक हुआ ना इस जगह से, प्राइस अप साइड की तरफ चला गया। अब ये कंटिन्यू अप साइड की तरफ है, यहाँ से ये अप साइड की तरफ जा रहा है, बट प्राइस ने किया क्या, एक ये लो है, हो सकता है ये लो भी हमें तभी पता चलेगा जब प्रीवियस स्विंग ब्रेक हो जाएगा। सिंपल सी बात है, अगर प्रीवियस स्विंग ब्रेक ही नहीं हो रहा तो हमें कैसे पता चलेगा ये अप लेग कंप्लीट हो गया, डाउन लेग कंप्लीट हो गया। यहाँ से प्राइस आपका चला गया बिल्कुल अप साइड में। जैसे ही आपका हाई ब्रेक हुआ हमें समझ में आया ओके इसने एक एक्चुअली एक हायर हाई और एक हायर लो, एक हायर लो क्रिएट किया और यहाँ से इसने एक हायर हाई क्रिएट कर दिया। अच्छा, अब यहाँ पर हम लोग वॉल्यूम्स को देखते हैं कि जो इसने स्विंग हाई, जो इसने स्विंग लो लगाया है, जो हाई और जो लो लगाया है, यहाँ पर वॉल्यूम्स स्ट्रक्चर्स कैसे फॉर्म हो रहे हैं। अब यहाँ पर जरूरत पड़ती है हम लोगों को वॉल्यूम्स रीडिंग की। इसके अकॉर्डिंग हम देख रहे हैं कि प्राइस का यहाँ पर जब इसने स्विंग लगाया था, तो वॉल्यूम्स एक्चुअली इंक्रीज हुए थे। जब प्राइस ने स्विंग लगाया तो इस जगह पर इसने वॉल्यूम्स अपने इंक्रीज किए हाई पर। जैसे प्राइस लो पर आया इसने यहाँ पर भी कुछ कुछ वॉल्यूम्स इंक्रीज की, यहाँ से वॉल्यूम्स इसकी इंक्रीज हुई हैं। अब स्विंग क्या हुए ना, ब्रेक हो गए। हमें ये देखना होता है कि ये जो स्विंग ब्रेक हुए पर्टिकुलर इस वाले पॉइंट पर जो मेरे स्विंग ब्रेक हुए यहाँ पर, क्या इसके अंदर वॉल्यूम्स आई थी? हमें वॉल्यूम बार इस जगह पर चेक करनी पड़ेगी, क्या यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए थे। अब ब्रेकआउट हम लोग कैसे देख रहे हैं ना, दो तरह से। दो तरह से मेरा जो मतलब है कि एक तो आप देखने का जो तरीका हो, अ, स-, तरीका होगा आपका कि प्रीवियस स्विंग पर जित-, जितनी भी वॉल्यूम्स आई थी हमारी वो ये थी। अब यानी कि जो स्विंग ब्रेक करने के बाद में वॉल्यूम्स आएंगी वो इससे ज़्यादा होनी चाहिए, तभी वॉल्यूम का ब्रेकआउट माना जाएगा। या फिर इसका जो दूसरा तरीका है, अपनी जस्ट लास्ट कैंडल से ज़्यादा अगर वॉल्यूम के ब्रेकआउट आपको इन्फॉर्मेशंस के पास में इस हायर जो हाई है इसको ब्रेक करते समय अगर वॉल्यूम्स फॉर्म हो जाती हैं तो ये वॉल्यूम का ब्रेकआउट है। समझ में आ रहा है ना? दो, दो चीज़ें हो गई। यहाँ पर देखिए जैसे, जैसे दो बंच बन गए आपके, एक तो वॉल्यूम्स का ये स्विंग बना, एक वॉल्यूम का प्राइस का जो स्विंग बना वो ये वाला बना। अब हम वॉल्यूम्स में आ गए, एक तो यहाँ पर ये वाली वॉल्यूम्स हैं, है ना, और दूसरी जो वॉल्यूम्स हैं वो ये वाली हैं। तो ये दो वॉल्यूम्स हो गई आपकी। यानी कि अगर हमें वॉल्यूम का ब्रेकआउट चाहिए तो क्या इस, अ, अ, प्रीवियस जो स्विंग ब्रेक किया है यहाँ पर जो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हैं ये प्रीवियस स्विंग से ज़्यादा होनी चाहिए। एक तो ये वॉल्यूम का ब्रेकआउट हो गया, दूसरा अपनी एक, एक कैंडल बना दे और यहाँ से वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट दिखा दे। हालांकि प्रीवियस बंच से ज़्यादा वॉल्यूम नहीं है, बट फिर भी ये वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हैं एक्चुअली। ये और ये हम क्या चीज़ आपको क्लियर करना चाह रहे हैं, क्या समझाना चाह रहे हैं, एक्चुअली जो लोग गलती करते हैं, जो एक मिसअंडरस्टैंडिंग है, ये मिथ है एक तरह का कि वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हम तभी मानेंगे जब हमारा प्रीवियस बंच ब्रेक हो जाएगा। इतना तो आप लोग शायद देखते भी नहीं होंगे प्राइस वगैरह, जितना डिटेल में हम लोग जा रहे हैं कि स्विंग के पास में वॉल्यूम को देखना ये वो, इतना इतना डिटेल में शायद जाते नहीं होंगे, उतना रीडिंग के लिए आप टाइम ही नहीं देते हो, पता नहीं क्या क्या पढ़ते हो, क्या रीड करते हो। ये सारी चीज़ें एक्चुअली होती हैं जो हम लोगों को देखनी पड़ती हैं। जैसे ही प्रीवियस कैंडल से ज़्यादा की वॉल्यूम के ब्रेकआउट्स हो गए ना, ये समझ में आ जाता है हमको कि यहाँ पर क्वांटिटीज इंक्रीज हो रही हैं, इसके कंपैरिजन में इंक्रीज नहीं हो रही है, बट जितनी वॉल्यूम्स आ रही थी अब यहाँ पर धीरे धीरे वॉल्यूम्स आर इंक्रीजिंग।
और यहाँ से प्राइस आपका पहुँच गया अप ट्रेंड में, बिल्कुल अप साइड में। ठीक है, क्या समझ में आया इससे कि यहाँ पर वॉल्यूम्स के वॉल्यूम्स इंक्रीज हुई, प्राइस ने एक स्विंग लगाया, वॉल्यूम्स इंक्रीज हुई, प्राइस ने एक स्विंग लगा दिया। यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हुई, प्राइस ने एक लो लगा दिया। अब यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स ने ब्रेकआउट किए ना, वॉल्यूम्स ने ब्रेकआउट, सॉरी प्राइस ने जो ब्रेकआउट किया, यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हुए थे। ओके, अब नेक्स्ट वॉल्यूम कहाँ पर आ सकती है? आप खुद, खुद इस चीज का लॉजिक लगाइए कि अब नेक्स्ट पॉइंट वो कौन सा होगा जहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट आपको देखने को मिलेंगे। वो होगा एक हमारा expected new higher high, expected new high. Price नहीं भी देख रहे हैं एंड यहाँ पर हमें दिख रहा है, यहाँ तक कि जो हमने रीडिंग की तो प्राइस एंड Volume को देखते हुए कर ली। ओके, अब आगे अगर मान लीजिए प्राइस हमें नहीं भी दिख रहा तो भी हम ये बता देंगे कि अगर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं यानी कि प्राइस कोई नया अपना एक स्विंग हाई लगा रहा है, वॉल्यूम्स इंक्रीज हो गई। लोग क्या करते हैं, एक इन जनरल ट्रेडर का जो लॉजिक होता है कि वॉल्यूम्स बढ़ रही हैं, प्राइस अप साइड की तरफ जा रहा है, मारो ऑर्डर, फटाक से ऑर्डर मारो। यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं ना, वॉच करते हैं, सिर्फ वॉच करते हैं और ये देखते हैं कि अगर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं इस जगह पर, प्राइस अप साइड की तरफ जा रहा है, तो आपको पता है कि ये एक स्विंग हाई लग रहा है, यहाँ पर स्विंग हाई लग रहा है और वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं। समझ रहे हैं ना, स्विंग हाई लग रहा है, इसका मतलब कि प्राइस आपका डाउन साइड की तरफ आ रहा है। मेजोरिटी क्या करती है ना, यहाँ से बाई करने की कोशिश करती है, उसको तो लग रहा है कि अच्छा Volume इंक्रीज हो रही है, प्राइस ऊपर जा रहा है, तो ये स्ट्रॉन्ग बाई है। ये समझ रहे हैं, बिल्कुल बच्चों वाली चीजें हैं, बहुत आसानी, मतलब कोई भी बता सकता है, पढ़ा सकता है कि आ, एक बहुत ट्रेडिशनल, बहुत कॉमन सी चीज़ है, क्या बोलते हैं, देखिए बिल्कुल Volume से रिलेटेड ही है। हाँ, प्राइस Volume का रिलेशनशिप होता है ना, price rising volume rising strong trend, up trend, price rising volume rising strong up trend, price is rising and volume is decreasing down trend. Up trend weakening एक तरह से होती है, प्राइस राइजिंग और Volume डिक्लाइन हो रही है तो क्या हो गया, मतलब जो अप ट्रेंड है ये वीक हो रहा है, वीकनेस है, और price decreasing volume rising, price decrease हो रहा है, प्राइस नीचे आ रहा है और Volume राइज, तो स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड, कोई बता देगा ना ये। और प्राइस इज डिक्लाइनिंग और Volume इज डिक्लाइनिंग, प्राइस भी नीचे है Volume भी नीचे, मतलब डाउन ट्रेंड वीकनेस।
वीकिंग नीचे आ रहा है। यही चीज यहाँ पर क्या हो रहा है, प्राइस हाई, प्राइस हाई लगा रहा है और यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही है, strong down, strong up trend कर लो आप अप ट्रेंड, मारो आप ट्रेड, हम नीचे आपका स्टॉप लॉस ले लेंगे। ये हम कौन है, यही तो बिग प्लेयर है। तो जब भी प्राइस आपको अप ट्रेंड और वॉल्यूम्स इंक्रीजिंग दिखाई, इंक्रीजिंग वे में दिखाई पड़े, आपको ये चेक करना पड़ेगा कि ये जो हायर हाईज 1 2 3 पैटर्न्स हैं, बॉस या चौक मॉडल है, जो भी हैं, up trend market structure, up understand market structure through volume swing analysis. Volumes के साथ में स्विंग्स की एनालिसिस आप करो, वॉल्यूम्स आपको कंफर्मेशंस दे देंगे कि प्राइस को कैसे हम लोग देखेंगे। ये हमें नहीं लग रहा है ये चैप्टर आज अपना कंप्लीट हो पाएगा, तो जो भी पार्ट्स इसके बचे उसको कल के लिए हम लोग बचा के रखेंगे अपने पास, वो कल भी देखेंगे, कल समझने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर एक चीज समझ में आई कि जब भी हम लोग वॉल्यूम्स की रीडिंग या फिर स्विंग्स की रीडिंग करेंगे तो स्विंग्स के पास में जैसे जैसे भी प्राइस आपके स्ट्रक्चर्स अप ट्रेंड में जा रहे हैं, वॉल्यूम अगर इंक्रीज हो रही है तो इसका मतलब है कि यहाँ पर एक एक्सपेक्टेड हाई लगा, हमें नीचे तक प्राइस के आने का वेट करना पड़ेगा। जैसे प्राइस आपका डाउन साइड में आएगा ना, ये प्रीवियस स्विंग, ये वाला जो स्विंग एरिया बन रहा है आपका, ये वाला जो पॉइंट है, जैसे प्राइस प्रीवियस स्विंग के अंदर एंटर करता है ना, जैसे प्रीवियस स्विंग के अंदर एंटर करेगा ना, इसके अंदर आप देखोगे वॉल्यूम्स फिर से इंक्रीज होने लग गई, फिर से इंक्रीज होंगी वॉल्यूम्स। एक, एक, एक सिंपल सी चीज है। और बाद में क्यों कि प्राइस ने एक स्विंग हाई लगाया, वॉल्यूम्स इंक्रीज हुए थे, यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हुए हैं, इस एक जगह पर वॉल्यूम इंक्रीज हुए हैं, और ये होना तय है। वही चीज है कि जैसे प्राइस अपना प्रीवियस स्विंग लगाएगा, जैसे ही प्राइस अपना नया हायर लो लगाएगा ना, यहाँ पर वॉल्यूम्स अगेन आपको इंक्रीजिंग में भी दिखाई पड़ेंगे। हो गया ना? कैसे कंफर्मेशंस लिए आपने? वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रहे हैं, वॉल्यूम्स इंक्रीज होने के साथ साथ प्रीवियस लो है ये आपका प्रोटेक्ट हो रहा है, मतलब प्रीवियस लो भी ब्रेक नहीं हो रहा है, वॉल्यूम्स भी इंक्रीज हो रहे हैं। यहाँ पर करने दो लोगों को सेलिंग, आप बैठे रहो बस, देखोगे कैसे यहाँ पर रेजिस्टेंस ब्रेक हो रहा है ना। प्रीवियस स्विंग, ये वाला एरिया, जिस, जिस एरिया के अंदर प्राइस आया, वॉल्यूम्स बढ़े थे ना, प्रीवियस स्विंग के अंदर प्राइस आपका आया, आपने वेट किया, जो मेरा नया सबसे लास्ट वाला हायर लो था ये ब्रेक नहीं हुआ, हायर हाई था, इसके अंदर मार्केट आई, यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रहे हैं, लो प्रोटेक्टेड है, वॉल्यूम्स इंक्रीज है, आप इस जगह पर अपने कंफर्मेशंस लेते हुए ENTRY के। देखिए स्विंग हाइज, यहाँ पर हमें क्या देखना है, स्विंग्स जो लगे हुए हैं मेरे, ये ब्रेक हो रहे हैं या प्रोटेक्ट हो रहे हैं। लोज आर प्रोटेक्टिंग, हाई ब्रेक हो रहे हैं, लोज प्रोटेक्टेड, हाई ब्रेक हो रहे हैं, है ना, लोज प्रोटेक्टेड, हाई ब्रेक हो रहे हैं। मनोज जी अभी कोई क्वेश्चन आंसर नहीं, अभी जो चीज़ हम बता रहे हैं सिर्फ उसको समझिए। क्वेश्चन आंसर हो सकता है कि समय मिले, समय अगर नहीं रहता तो आज नहीं करेंगे, उसको कल के लिए रखेंगे हम लोग, ठीक है। यहाँ हो गया। अब कंफर्मेशन हम लोग यहाँ पर कैसे ले रहे हैं, वॉल्यूम्स के थ्रू। जब भी प्राइस आपका नया स्विंग इस, इस मेथड के अकॉर्डिंग, पर्टिकुलर इस मेथड के अकॉर्डिंग, जब भी प्राइस आपका एक नया स्विंग हाई लगाता है तो वॉल्यूम्स इंक्रीज करता है, स्विंग होल, स्विंग लो लगाता है, वॉल्यूम्स इंक्रीज करता है। प्राइस जब आपका हाई ब्रेक करता है तो वॉल्यूम इंक्रीज करेगा, एंड यहाँ पर जब नया हाई लग चुका होता है तो यहाँ पर आपको दिखेगा कि वॉल्यूम्स बढ़ रहे हैं, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहा है। डाउन साइड की तरफ जब प्राइस आया, ये सपोर्ट ही तभी बना जब प्राइस आपका लो, हाँ ये सपोर्ट, सपोर्ट तभी बना जब यहाँ पर आपके वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए, क्योंकि प्राइस ने नया स्विंग ब्रेक किया, यहाँ पर आपको वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट दिखाई पड़े, यहाँ पर नया स्विंग लगा, अगेन वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट दिखे, यहाँ पर नया लो लगा, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट दिखे। इस जगह पर जैसे प्राइस का आपका स्विंग हाई ब्रेक होगा, यहाँ पर आपको वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट दिखाई पड़ते हैं, ठीक है। इस तरह से हम लोग अंडरस्टैंड करते हैं मार्केट स्ट्रक्चर को। जब स्विंग एनालिसिस करें और उसमें जो हम वॉल्यूम्स के, वॉल्यूम्स को देखते हैं। अब एक चीज़ आप और देखिए, हमेशा तो ऐसा होता नहीं कि मार्केट आपकी ट्रेंड में रहती है, कभी-कभी होता है कि मार्केट आप एक बिल्कुल साइडवे जोन में पड़ी हुई है, बिल्कुल साइडवे जोन में, कि price high low highs lows high और लो हाई लो, पूरा एक साइडवे। साइडवे में हम लोग किस तरह से पहचानते हैं कि यहाँ पर आप वॉल्यूम भी लगा लो, आप यहाँ पर प्राइस भी देख लो, कैसे पता चलेगा कि मार्केट आपकी साइडवे है। एक टेक्निक का हम लोग यूज़ करते हैं यहाँ पर, जिससे कि हम लोग ये समझ पाते हैं कि मे बी, मे बी चांस है कि मार्केट आज साइडवे ही है, वो साइडवे ही है। वॉल्यूम्स का बड़ा गेम होता है। ये स्ट्रक्चर्स, अब ये जो आपका हाई लगता है ना, ये वाला हाई, ये एक्सपेक्टेड होता है, हमेशा याद रखना। जो आपका हाई लगा यहाँ पर, यहाँ पर, और ये जो लोज लगते रहे, अब जैसे ही प्राइस आपके हाई तक जाती है, जैसे ही प्राइस आपके अप रेजिस्टेंस को टच करती है, यहाँ पर वॉल्यूम्स आप अक्सर देखोगे, अक्सर ऐसा होता है स्पाइक आती है। वॉल्यूम्स स्पाइक्स क्या होती है, जैसे प्राइस आपके स्विंग को ब्रेक करता है ना, यहाँ पर अचानक से वॉल्यूम इंक्रीज हो जाती है, अचानक से आपको हैवी वॉल्यूम दिख जाएगी। प्राइस अप में जाएगा, पहले धीमे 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 वॉल्यूम्स आएंगी, फिर अचानक से वॉल्यूम्स इंक्रीज हो जाएंगे, अचानक से इंक्रीज होंगे, फिर से वॉल्यूम्स आएंगे और फिर से इंक्रीज हो जाती हैं।
और अब फिर नॉर्मल Volume स्टार्ट हो जाती है। क्या हम लोग देखते हैं, इससे क्या समझ में आता है? एक तो प्राइस है जो कि कंसोलिडेशन के जोन में पड़ा हुआ है, पूरी तरह से वो साइड पे है। हमने हाई और लो मार्क कर लिया है, बट यहाँ पर देख रहे हैं कि प्राइस हाई पर जा रहा है। कई बार ऐसा होता है कि प्राइस बिल्कुल से दिखा देगा आपको ब्रेक हो गया, हाई Volume के साथ ब्रेक हुआ है, बट वहां पर प्राइस वापस से जोन के अंदर आ गया, फिर से जोन के अंदर आ गया। यहाँ पर बहुत सारी ट्रैपिंग होती है। इस ट्रैपिंग को कंट्रोल करने के लिए कि जो भी चीज़ें हम देख रहे हैं क्या हम सही देख रहे हैं या फिर क्या उसमें पॉसिबिलिटीज और बन सकती हैं आगे की तरफ। तो यहाँ पर देखिए, कभी भी single candle, single candle closing नहीं मानते हम लोग, सिंगल कैंडल क्लोजिंग को इग्नोर करते हैं। ये क्या होता है, सिंगल कैंडल क्लोजिंग क्या होता है? प्राइस आपके एक रेंज को, एक लेवल को इसने अप साइड की तरफ जो ब्रेक किया था, यहाँ से मान के चलिए कि प्राइस ऊपर की तरफ गया, इसने एक कैंडल अप साइड की तरफ क्लोज कर दी और यहाँ पर आपको स्पाइक भी दिख जाएंगी, एक अच्छी खासी स्पाइक दिखेगी, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे ऑर्डर्स लगेंगे ना, बहुत सारे ऑर्डर्स लगे होते हैं, या तो एसएल के या फिर न्यू ऑर्डर्स लगे होते हैं, क्योंकि बीच में बहुत कम ऑर्डर्स लगाए जाते हैं। इस केस में जो आपको सबसे ज़्यादा लिक्विडिटी मिलती है साइडवेज जोन में, ये बिल्कुल जो हाईज होते हैं और जो लोज होते हैं, क्योंकि एक बॉक्स के अंदर ट्रेवल करती है ना साइडवे मार्केट, वो कभी भी ट्रेंडिंग में, ट्रेंड में नहीं जाएगी। मतलब आप कहो कि मार्केट ऐसे चल रही है वो साइडवे, वो हो ही नहीं सकती। प्राइस अगर साइडवे तो मतलब कि वो कुछ इस तरह का मूवमेंट दिखा रही है। तो सबसे ज़्यादा जो ऑर्डर लगने के चांसेस होते हैं वो यहाँ पर होते हैं। सबसे ज़्यादा जो पॉसिबिलिटीज़ हैं ऑर्डर्स लगने की वो इसी जगह पर है, क्योंकि प्राइस आपका यहाँ पर जाएगा और एक बड़ी सी कैंडल बना देगा। आप देखते रह जाओगे, आपको लगेगा कि अरे वाह, प्राइस ने क्लोज किया है और हाई Volume के साथ में अपसाइड की तरफ क्लोजिंग कर दी, अब हम लोग क्या करें, चलो बाई कर लेते हैं फटाक से। आप बाई करो, प्राइस नीचे आ जाएगा। सिंगल कैंडल क्लोजिंग को हमेशा इग्नोर किया जाता है साइडवे जोन में, ये याद रखना। सिंगल कैंडल से हम लोग कोई ट्रेड नहीं करेंगे। अभी कोई हैंड राइज मत कीजिए, क्यों डिस्टर्ब, डिस्टर्ब कर रहे हो आप, क्यों हैंड राइज कर रहे हो, मत कीजिए अभी हैंड राइज वगैरह। सिंगल कैंडल क्लोजिंग में काम नहीं करेंगे। और दूसरा, जब प्राइस एक साइडवे मूव में हो और वहां पर आपको दिख जाए कि यहाँ स्पाइक आ रही, स्पाइक्स आ रही हैं, बार बार स्पाइक आ रही हैं, तो ये समझ जाओ ये मार्केट में एक साइडवे जोन या साइडवे मूव का एक एरिया बन रहा है। और दूसरी जो इन जनरल ऑब्जर्वेशंस होती हैं अपनी, उसके अकॉर्डिंग ये माना जाता है कि जो कैंडल है वो एवरेज से कम, एवरेज जो बॉडी बनती है उससे छोटी-छोटी बॉडी क्रिएट होने लगती हैं, उससे छोटी-छोटी बॉडी क्रिएट होंगी और जो वॉल्यूम्स होंगी, जितनी भी Volume होंगी वो यहाँ पर ड्राई हो जाती हैं।
ड्राई हो गई वॉल्यूम्स। ये जो स्पाइक आएगी ना बिल्कुल हाई पर आपको दिख जाएंगी, बिल्कुल एकदम टॉप पर, इस जगह पर आपको दिख, दिखेंगी। बट जब तक प्राइस आपका रेंज के अंदर रहेगा यहाँ पर वॉल्यूम्स बिल्कुल ड्राई होंगे। ये ड्राई वॉल्यूम्स हम लोग कैसे चेक करते हैं? मॉर्निंग में एक स्पाइक जो आती है 9:15 की कैंडल के थ्रू, ये सारे पॉइंट्स याद रखना, सारे पॉइंट्स याद रखना आप लोग। 9:15 से लेकर के आपका 9:55, ये जो टाइम पीरियड होता है ना, इसमें जितनी भी वॉल्यूम्स आती हैं उसके बाद अगर किसी भी स्टॉक में आप ये देख लो कि वॉल्यूम्स 9:15 से लेकर के 9:55 में जितनी भी वॉल्यूम्स आई थी उसके बाद की वॉल्यूम आधे से भी कम हो गई है, मतलब उसमें है ही नहीं वॉल्यूम्स, बिल्कुल ड्राई हो रही हैं। आप ये समझ लेना उस स्टॉक के साइडवे होने के चांसेस उतने ही बढ़ जाते हैं, वो धीरे धीरे ड्राई होने लगती हैं इसे करते हुए। तो हम लोग क्या करते हैं, ऐसे स्टॉक में फंसेंगे ही नहीं, और यहाँ से बचाएगा क्या ना, वॉल्यूम्स बचा लेते हैं। कितने पॉइंट्स हम बता रहे हैं ना, ये सारे नोट कर लेना, ये स्पाइक वाले, ये ड्राई वाले। और ये ऐसा नहीं कि कुछ भी कुछ भी हम बता दे रहे हैं आप लोगों को, ये सारी चीज़ें लाइव मार्केट में हमने एक्सपीरियंस की हैं। किसी बुक में, किसी किताब में, कहीं पर भी आप देखने चले ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी ही नहीं, है ही नहीं, मिल ही नहीं सकती, कहीं भी नहीं मिलेंगी, ये सब कुछ कहीं नहीं मिलेगा आपको। इस तरह से हम लोग मार्केट स्ट्रक्चर को वॉल्यूम के थ्रू देखते हैं। कुछ कुछ पॉइंट्स हैं और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, आगे जितनी भी क्लासेस होंगी ना धीरे धीरे करके हम बताएंगे आपको, उसको देखना। रीडिंग स्किल बहुत मजबूत हो जाएगी, बहुत अच्छी। अगर रीडिंग अच्छी हो गई, अगर रीडिंग अच्छी हो गई आपको तो ट्रेडिंग यूं अच्छी हो जाएगी। तो ऑर्डर मारना कोई बड़ी बात नहीं है, आप एक हज़ार क्वांटिटी बाई फटाक से बाई हो जाएगा, लेकिन वो माउस का एक क्लिक करने से पहले ही सारी मेहनत होती है, ठीक है ना। ये तो हो गया फर्स्ट पॉइंट अपना, understanding market structure through volume swing analysis. जो ये वाले पॉइंट्स हमने आपको बताए थे, ये वाले, इसका जस्ट वाइस वर्सा कर दो, लोअर लो लोअर हाइस, उसमें भी सेम चीज़ें होती हैं। अभी इसके कुछ एग्जाम्पल हम लोग देखेंगे। अब हम लोग दूसरा पॉइंट देखेंगे। हम्म, इसको सबको हम लोग डिलीट कर देते हैं। चलिए, strength and weakness of swing through volume price action analysis, इसको अलग अलग कर दो। स्ट्रेंथ और वीकनेस हमें देखनी है ऑफ स्विंग, स्विंग्स की थ्रू वॉल्यूम्स। वॉल्यूम्स में क्या होगा, आप, आप खुद से ये चीज सोचो क्या हो सकती है वॉल्यूम्स। या तो वॉल्यूम्स बढ़ेंगी, स्पाइक आएगी उनके अंदर, या फिर वॉल्यूम आपकी ड्राई हो जाएंगी। स्पाइक आ गई, ड्राई हो गई, और इसके बीच में जो एक होता है वो क्या समझ में आया इससे? स्पाइक समझते हैं ना, वॉल्यूम स्पाइक जो होती है, मतलब प्राइस कैश सेगमेंट में आपको बहुत ज़्यादा दिख जाएंगी। ऐसे चल रही है मार्केट बिल्कुल ऐसी ऐसी, ये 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 एवरेज है। अचानक से स्पाइक आ गई, अचानक से स्पाइक आ गई, बड़ा ऑर्डर लग गया, स्पाइक हो गई। ड्राई में क्या होता है ना, बहुत स्लो हो जाएंगी। मतलब यहाँ पर ये मान के चलिए कि ये अगर आपकी एवरेज Volume है तो ड्राई क्या होगी ना, बिल्कुल आधे से भी कम हो जाएगी, बहुत कम। आपको इसका एग्जाम्पल अगर हम अभी हमें याद है आपका एच यू एल देखिए आप, हिंदुस्तान कौन सा था, हिंदुस्तान यूनिलीवर, एच यू एल देख लो, आपको ड्राई और स्पाइक ये सारी उसी स्टॉक के अंदर देखने को मिल जाएंगी। ये होती है ड्राई, एवरेज Volume से कम आ जाएगी, और ये आपकी एवरेज Volume है। स्पाइक क्या है ना, चल रही है नॉर्मल नॉर्मल मार्केट चल रही है, आ गई स्पाइक, बहुत ट्रैप करती है लोगों को, प्राइस ऊपर भाग रहा ऊपर भाग रहा, बाई करो करो भाई, प्राइस तुरंत नीचे आएगा। एक डैक्स सिस्टम हम बताया करते थे आप लोगों को, शायद वो हम बताएंगे। डैक्स से तो इतना प्यारा वो होता है, लाइक के रिट्रेसमेंट कैच करते हैं हम लोग, जो क्विक स्कैल्पिंग होती है ना, वो डेक्स के थ्रू होती है। बहुत प्यारा सिस्टम है। डेक्स में भी Volume और प्राइस का एनालिसिस एक साथ करते हैं, स्कैल्पिंग होती है, फटाक से ऑर्डर लिया फटाक से निकल गए, ये डेक्स में होता है क्विक स्कैल्पिंग। बाकी तो हम लोग जो करते हैं तो सुबह ट्रेड एग्जीक्यूट किया तो दो घंटे तीन घंटे चार घंटे उसको होल्ड कर रहे हैं ना। बाकी जो स्पाइक वगैरह जिसमें आती है वो सब डेक्स के थ्रू होता है। फिलहाल ये सब फिर कभी बताएंगे। तो ये देखिए, ये तो हो गई Volume के स्ट्रक्चर सबके। हमें देखना क्या है, स्ट्रेंथ देखनी है, प्राइस क्या मेरा स्ट्रांग है या वीक है, ये हमें Volume के थ्रू अगर जानना है तो कैसे पता चलेगा। यहाँ पर जो एक इंपॉर्टेंट चीज है आपकी वो है, जो इंपॉर्टेंट चीज है वो है स्विंग। स्विंग इंपॉर्टेंट क्यों हो रहा है? क्योंकि प्राइस आपका अप में है, अप में है, अप में है, ऊपर जा रहा है तो ये चला जा रहा है ना, हमें हम तो कुछ कर ही नहीं सकते इसके अंदर। आप करके देख लो, आप क्या करोगे यहाँ पर बताइए। प्राइस अगर आपका अप ट्रेंड में है, ऊपर की दिशा में जा रहा है तो ये जा रहा है, आप क्या करोगे? कहीं पर भी ENTRY ले लोगे। अगर याद रखना ये चीज़, अगर हमें ENTRY चाहिए तो हमें प्रॉपर स्विंग चाहिए होते हैं, यही स्टॉपेज होते हैं। जो चीज़ अभी हमने बताई थी आपको ना इससे पहले, स्ट्रेंथ और वीकनेस अगर आपको चेक करनी है इसके अंदर की, तो ये सारा क्या बोलते हैं जो आप चेक करोगे सब कुछ Volume के थ्रू ही चेक होगा, सब कुछ। आप नहीं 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 वो नहीं, स्ट्रेंथ और वीकनेस चेक करने के लिए हम लोग एक फॉर्मेशन का यूज करते हैं वीएसए। वीएसए क्या होता है? Volume spread analysis. Spread analysis, spread analysis एक टेक्निक होती है जिससे हम लोग वॉल्यूम्स की स्ट्रेंथ, वॉल्यूम्स की स्ट्रेंथ देखते हैं। हमें इस चैप्टर में हमें क्या करना है, स्ट्रेंथ और वीकनेस देखनी स्विंग्स की, कि जो मेरे स्विंग बन रहे हैं क्या ये स्ट्रॉन्ग स्विंग्स हैं। तो इसके लिए दो तीन बातें जो बहुत ध्यान रखनी पड़ेंगी। सबसे पहला तो मेरा वीएसए, वीएसए फॉर्मेशन है। दूसरा, एक स्विंग स्विंग कब बनता है, फिर से प्राइस, फिर से प्राइस आपका नीचे की तरफ आया। अब एक बात बताएं आपको, बहुत से मतलब ग्रुप में जितने भी अपने पास लोग हैं, अगर हम बोले आपसे मार्क करने के लिए तो पता है आप क्या मार्क करोगे? आप ऐसे मार्क करोगे, हाई लो हाई लो, लो हाई और ये लो हाई और ये होता है वीकनेस, ये एक वीकनेस है, वीक अप ट्रेंड, या यूँ कहें कि गलत है जो हम लोग मार्क कर रहे हैं। जो चीज़ होती है कि प्राइस आपका एक स्विंग तभी क्रिएट करता है जब प्रीवियस कैंडल के नीचे क्लोजिंग कर देता है। जब तक प्रीवियस कैंडल के नीचे क्लोजिंग नहीं करेगा तब तक वो स्विंग स्विंग बनता नहीं है। जब प्रीवियस कैंडल के हाई के ऊपर जब तक मार्केट क्लोज नहीं कर देगी तब तक वो हाई हाई बनेगा ही नहीं। ये तरीका, ये ये जो भी हमने मार्किंग की ना, ये गलत है। यहाँ पर देखिए, अब अब फिर से देखिए, जैसे कि ये बना आपका एक स्विंग, ये है मेरा स्विंग लो। क्यों? क्योंकि जिस कैंडल ने हाई लगाया था उसके नीचे मार्केट ने क्लोजिंग की है। फिर से प्राइस आपका अप साइड की तरफ चला गया। हमने क्या किया था ना, यहाँ पर एक स्विंग मार्क कर दिया था। क्यों मार्क किया? क्योंकि रेड कैंडल बनी इसीलिए। वो रेड होते हुए भी पॉजिटिव कैंडल है। प्राइस सीधे आपका अप साइड की तरफ जाएगा। जिस कैंडल ने हाई लगाया था उस कैंडल के लो के नीचे मार्केट क्लोजिंग कर दी, अगेन ये अप साइड की तरफ जाएगी और अभी ये अप साइड की तरफ है। तो सबसे पहली बात तो यही है कि जब भी हम लोग स्विंग को मार्क करते हैं, स्विंग्स की स्ट्रेंथ और वीकनेस देखनी होती है, तो हमें पहले ये तय करना होता है कि जो स्विंग हम लोग मार्क कर रहे हैं क्या एक्चुअली वो स्विंग है, टेक्निकली क्या वो स्विंग स्विंग्स है भी या नहीं। तो ये हो गया हमारा, ये स्विंग हमने सही मार्क किए हैं। क्योंकि स्विंग सही है तो हम लोग यहाँ पर अपनी वॉल्यूम्स की एनालिसिस कर सकते हैं। वॉल्यूम्स की एनालिसिस बिल्कुल वैसे होंगी कि नॉर्मल, एक नॉर्मल वॉल्यूम्स बन रही हैं। जैसे प्राइस ने नया स्विंग लगाया, मतलब कि बहुत ढेर सारे ऑर्डर लगे, प्राइस हमारा नीचे की तरफ आया। तो यहाँ पर तो सिंपल पता चल गया ना हमको कि वॉल्यूम्स आ रही हैं, वॉल्यूम्स आ रही हैं और हैवी वॉल्यूम्स आ रही हैं। वीएसएम डिस्कस नहीं करेंगे आज, वीएसए को हम छोड़ेंगे कल के लिए, कल काफी सारा काम रहेगा अपने लिए करने को। वॉल्यूम्स आ रही हैं। अब जैसे प्राइस ने एक लो लगाया, एक नया लो लगाया, अभी भी हमें नहीं पता चल रहा है कि अप लेग कंप्लीट हुआ या डाउन लेग कंप्लीट हुआ। प्राइस ने एक लो लगाया, एक यहाँ पर आपका लो लगाया और वॉल्यूम्स अगेन इंक्रीज हो रही है, है ना, प्रीवियस कैंडल से ज्यादा की वॉल्यूम। और जैसे प्राइस ने एक नया स्विंग, ये वाला जो था ना, ये जैसे ही ब्रेक किया, यहाँ पर भी आप देखोगे कि वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं, कंटिन्यूएशंस में वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं। ये स्ट्रॉन्ग स्विंग एनालिसिस होती है through using volume, through volumes. Previous swing मेरा ब्रेक होगा या नहीं होगा, स्विंग जो है आपका ये ब्रेक होगा या नहीं होगा, इसके कुछ एक्सपेक्टेशंस हैं जो कि हम लोग ब्रेक ब्रेक होने से पहले पहले लगाते हैं। अभी बताया था ना हमने आपको कि मान लीजिए ये आपका नया जो लो है वो ये है, प्राइस नीचे की तरफ आ रहा है और आपका लो प्रोटेक्ट कर रहा है, लो बचा रहा है और वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं। लो प्रोटेक्ट हो रहे हैं पहला, Volume इंक्रीज हो रही है दूसरा, तीसरा यहाँ पर कोई भी एक बुलिश फॉर्मेशन जो कि अभी तक हमने आपको बताई और जो हम आगे बताएंगे, उनमें से कोई भी फॉर्मेशन अगर आपको इस जगह पर दिख रही है बुलिश फॉर्मेशन, और उस बुलिश फॉर्मेशन का भी लो प्रोटेक्ट हो रहा है, दो लो प्रोटेक्ट हुए हैं, एक जो स्विंग बना था वो प्रोटेक्टेड है, अगेन जो नया स्विंग लगाया मार्केट ने वो वाला यहाँ पर प्रोटेक्टेड है, जो मेरी फॉर्मेशन थी बुलिश फॉर्मेशन का लो, तीन पॉइंट है जो कि प्रोटेक्टेड है, लो प्रोटेक्टेड है हमारे। यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट कंटिन्यूएशन में हो रहे हैं, जैसे प्राइस ने एक स्विंग लगाया वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, एक लो लगाया वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, यहाँ पर लो हाई ब्रेक हो गया वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट।
हाई ब्रेक होने से पहले पहले अगर अगर हमें ये तीन पॉइंट्स मार्केट दिखा रही है, वॉल्यूम्स ब्रेकआउट हो रहे हैं, बाकी के तीन चैप्टर्स मतलब चार पॉइंट्स अगर ब्रेक हो रहे हैं मेरे, यानी कि 90% चांस है कि ये आपका हाई ब्रेक कर देगा, उसको कर देना चाहिए, क्योंकि कोई रीजन नहीं बच रहा है प्राइस का लो सेल हो जाए, लो ब्रेक हो जाए। ब्रेकआउट होने से पहले ये कुछ सिम्टम्स होते हैं, stocks के ब्रेकआउट होने से पहले के सिम्टम्स हैं, समझ में आ रहा है ना। ये थ्रू यू वॉल्यूम्स को यूज करके फिर हम लोग स्विंग्स को काउंट कर रहे हैं। एक चीज और, और देखिए इसमें, जैसे प्राइस ने आपका ये बहुत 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 महीन काम है, आप पढ़ रहे हो समझ रहे हो ठीक है, लेकिन इसको नोट करते रहो, नोट करते रहो इसे, जो भी चीज़ हम बता रहे हैं। प्राइस ने एक हाई लगाया, एक ही हाई लगा, अभी लेते हैं चार्ट एग्जाम्पल भी लेंगे ना, बिना उसके थोड़ी ना, उसके बिना तो अधूरा ही है ये। एक ही हाई लगा, बेटर अंडरस्टैंडिंग इसी से होगी। चार्ट पर आप कंफ्यूज हो जाओगे, पहले यहाँ पर क्लियर करना होगा हमें चार्ट पर देखना क्या है, पिक्चर क्या देखनी है, हमें चार्ट पर इस तरह की पिक्चर देखनी है। पहले इसको समझिए कि एक्चुअली हम लोग क्या देखेंगे जाकर के चार्ट के ऊपर, फिर वहां पर समझेंगे इसको। तो पहले इसको देखिए, इसको समझिए। चार्ट पर तो एग्जाम्पल देना ही है, लास्ट में तो वहीं चलना है हम लोगों को। एक ही स्विंग बना, स्विंग के बाद में प्राइस का ये हो गया लो ब्रेक यहाँ पर। अच्छा, यहाँ पर मल्टीपल कैंडल्स बन सकती है। यहाँ चार्ट में क्या है, हमने एक कैंडल बना दी, जब आप यहाँ सॉरी ड्राइंग्स में हमने एक कैंडल बना दी, बट जब चार्ट्स पर हो सकता है जब जाओ तो आपको तीन चार पांच कैंडल्स दिखाई पड़ जाए स्विंग प्रोटेक्शन के, स्विंग प्रोटेक्ट हो रहा है। इतनी सी चीज़ ये याद रखिए। इस तरह से हम लोग क्या करते हैं ना कि जो स्विंग है वहां पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट और प्राइस के स्विंग ब्रेकआउट के थ्रू एक स्ट्रॉन्ग या फिर एक वीकनेस पता कर पाते हैं। अच्छा, ये जो चीज़ें हमने बताई ये स्ट्रॉन्गनेस होती है। इसके जस्ट अपोजिट अगर आपको कोई भी प्राइस एक्शन दिख रहा है तो ये समझ लो कि वो वीकनेस है, वो वीकनेस होती है एक तरह की। एक और तरीका इसका होता है वीएसए का, तो वीएसए को अभी हम थोड़ा सा बचा के रखेंगे अपने पास, वो कल बताएंगे। इसके बाद में नेक्स्ट जो अपना टॉपिक है, how to analyse volume trading. जैसे how to analyse volume in trading, volumes को कैसे पढ़ते हैं जब हम लोग किसी भी चार्ट को एनालाइज कर रहे होते हैं। तो अभी एनालिसिस के लिए हम लोग सीधे चार्ट के ऊपर चलेंगे। अभी जितने भी हमने पॉइंट आपको बताए ये सारे के सारे हम लोग उस पर देखेंगे और इसके बाद में अपनी जो फॉर्मेशन है सारी चीज़ें कोरिलेट कर पा रहे हो ना आप आपस में, भूल मत जाना। शुरुआत में हमने क्या बताया था, understanding market structure through volume swing analysis. अभी हम लोग देख रहे हैं स्विंग्स को और यहाँ पर वॉल्यूम्स की रीडिंग भी करते कर रहे हैं साथ साथ। देखिए जैसे इस जगह पर हम लोग स्विंग्स मार्क करेंगे, आप मार्क करो स्विंग यहाँ पर, लो लगा हाई लगा, या ये गलत रहा मार्किंग हाई, ये ये चीज समझ में आ रही है। चार्ट्स के ऊपर जब हम लोग काम कर रहे हैं, चार्ट्स के ऊपर काम मतलब जब हम लोग लाइव मार्केट में काम करते हैं तो ये थोड़ा सा इतना ही कॉम्प्लिकेट हो जाता है। यहाँ से फिर आपका ये लगा हाई लो हाई लो। अभी सारी चीजें छोड़ दो, कुछ पॉइंट्स हम आपको बताएंगे, उन पॉइंट्स के ऊपर जस्ट फोकस करना। वो पॉइंट्स कौन कौन से हैं अपने, आ, ये वाले ये वाले। हमारा क्या काम है, ये जो फॉर्मेशंस बन रही हैं, ये जो स्विंग्स लग रहे हैं, यहाँ पर आप देखो कि वॉल्यूम्स क्या इंडिकेट करते हैं। आप देखो कि जो स्विंग है, क्या यहाँ पर वॉल्यूम्स के प्रॉपर ब्रेकआउट आपको देखने को मिले, नहीं मिले। यहाँ पर क्या हुआ, एक स्विंग लगा, वॉल्यूम्स एक दो तीन बढ़ गए ना, वॉल्यूम्स बढ़ गए। अब यहाँ से देखिए फिर प्राइस आपका कहाँ गया ना, सीधे अपसाइड की तरफ चला गया, अपने हाई को ब्रेक करता हुआ, हाई को ब्रेक करता हुआ, हाई को ब्रेक करता हुआ, एक नया स्विंग लगा। यहाँ पर क्या हुआ ना, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए। क्या समझ में आया इससे? अब यहाँ पर क्या हो रहा है, सिंपल सिंपल सी चीजें हैं। ये लगा आपका। अब इस स्विंग के पास में क्या हो रहा है, सबसे पहले तो हमें देख लेना है कि एक स्विंग ये लगा, एक स्विंग ये लगा, प्राइस आपका नीचे आया, ये लो के नीचे देखिए ब्रेकआउट तो हुआ ही नहीं, क्लोजिंग वगैरह तो कुछ हुई नहीं, और यहाँ से प्राइस आपका सीधे अपसाइड की तरफ चला गया, गया ना, ये आपका अपसाइड में चला गया हाई। एंड यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है ना, लो प्रोटेक्ट हो रहे हैं, लोज प्रोटेक्ट हो रहे हैं, और प्राइस क्या यहाँ पर क्या कर रहा है, हाई को ब्रेक कर रहा है, कॉन्टिन्यूएशन में ब्रेक कर रहा है। क्या देखने को मिलेगा कि प्राइस हाई को ब्रेक कर रहा है, लो को प्रोटेक्ट कर रहा है। जैसे ही प्राइस हाई को ब्रेक कर रहा है, यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं। जैसे ही प्राइस ने हाई को ब्रेक किया, यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए। हमने क्या बताया था आपको, कभी भी जब भी हम लोग स्विंग्स को देख रहे हैं, जब भी हम लोग स्विंग को देख रहे हैं, कभी भी हम लोग एक सिंगल कैंडल क्लोजिंग के बाद में ट्रेड्स एग्जीक्यूट नहीं करते। सिंगल कैंडल क्लोजिंग के बाद में ओवरऑल जब आप देखोगे अंबुजा सीमेंट को, तो यहाँ पर ये आपको डाउन ट्रेंड में ही दिखाई पड़ेगा, high low high low high, और ये लो लगते चले आ रहे हैं कॉन्टिन्यूशन में। ये हो गया दो, ये हो गया तीन। ये मान करके चलो आप कि हमें नहीं पता है कि आगे करना क्या है। हालांकि जब हम stocks को ट्रेड कर रहे हैं या किसी भी सेगमेंट को ट्रेड करने जा रहे हैं, तो एक ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन है अपने पास कि हमें बाइंग करनी है या सेलिंग करनी है। मान लेते हैं नहीं है, हमें कुछ नहीं है, हम सिर्फ अंबुजा सीमेंट को देख रहे हैं, इसने एक लो लगाया, एक हाई लगाया, हमें क्या करना है हमें नहीं समझ में आ रहा, मतलब हमें नहीं पता, ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन मेरे पास नहीं है, सिर्फ एक हाई और लो के बाद से अब हमें क्या करना है हमें ये बताओ, हमें और कुछ पता नहीं, हमें हमें कुछ नहीं आता है। देखिए उस कंडीशन में क्या होगा, हमें अपने स्विंग्स को देखना पड़ेगा कि यहाँ पर प्राइस कर क्या रहा है, अपने स्विंग को प्रोटेक्ट कर रहा है या हाइस को प्रोटेक्ट, स्विंग लो को प्रोटेक्ट कर रहा है या फिर हाइस को प्रोटेक्ट कर रहा है। सबसे पहली चीज जो अभी हमने आपको बताई थी कि जब जब प्राइस आपका एक स्विंग लगाएगा आपके वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होंगे, हाई वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट। स्विंग लगा ना यहाँ पर, फिर से देखिए प्राइस ने क्या किया, एक हाई लगा, लो अगेन देखिए इस जगह पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट। प्राइस इस जगह से फिर आपका सीधे डाउन साइड की तरफ आ गया। क्या रीज़न है इसका, खुद से समझिए इसको, क्या हो सकता है, क्या चीज़ें हैं इसके अंदर जो कि शायद आप देख पा रहे हो और हम नहीं देख पा रहे, या जो हम देख पा रहे हो और आप नहीं देख पा रहे हो। खुद से समझिए इसे क्या है। जितने भी पॉइंट आउट भी हमने किए हैं, जो फॉर्मेशंस पॉइंट आउट किए हैं, इसको समझिए और इनको आपस में कोरिलेट करिए जो चीज़ें अभी हमने बताई हैं उससे उससे मिलाने की कोशिश करो। और इन्हीं सारी फॉर्मेशंस के बिल्कुल सेंटर में है अपने एंट्रीज के फॉर्मेशंस। पूरा पूरा ट्रैप है ये, पूरा पूरा ट्रैप। समझने की कोशिश करो क्या क्या हो क्या रहा है, क्या बन रहा है यहाँ पर, यहाँ से लेकर के यहाँ तक। बिल्कुल सही। अब देखिए प्राइस में अभी याद है हमने जो एक बात आपको बताई थी कि बिल्कुल इस तरह की वॉल्यूम्स होती हैं, ये वाली, ये वाली, और अचानक से स्पाइक आएगी प्राइस आपका सीधे जो वॉल्यूम से बिल्कुल इस तरह की दिखाई पड़ेंगी। इस पूरे स्ट्रक्चर में देखो कि हो क्या रहा है। ये क्या है, एक नॉर्मल Volume, और जहां पर बिल्कुल ड्राई हो गया, एकदम खत्म, वॉल्यूम्स खत्म, और अचानक से स्पाइक आई। हमें क्या लगेगा ना, सीधे प्राइस आपका अपसाइड की तरफ चला गया, ब्रेकआउट हो गया, मार दो फटाक से। वैसे ही मार्केट सीधे नीचे की तरफ, उसी जगह से प्राइस आपका सीधे डाउन साइड की तरफ हो गया। शुरुआत वाला याद है कि जब जब ये सारी चीजें होती है ना, हम लोग कभी भी एक कैंडल के ब्रेकआउट पर ट्रेड नहीं करते। 945 से लेकर के 955 के बीच की जो रेंज आपकी बन रही है, आप यहां से कर लो काउंटिंग, ये नाइन नाइन फिफ्टीन की कैंडल है और 955 ये आपका ये बन गया। इसके बीच में जितनी भी वॉल्यूम्स आपकी आई हैं, यहाँ पर देखिए जितनी भी वॉल्यूम्स आई हैं इस जगह पर, इसके बाद में क्या हो रहा है, खत्म है ना पूरा, और आगे चल करके बिल्कुल ड्राई हो गई। हमने क्या बताया था कि मॉर्निंग में जो वॉल्यूम्स आ रही है उसके बाद में अगर आपको वॉल्यूम्स कम दिख रही है, एवरेज से भी कम दिख रही है, तो प्राइस आपको पूरा साइडवे। और साइडवे मूवमेंट में कभी भी हम लोग एक कैंडल क्लोजिंग से काम नहीं करते। सिर्फ हमने वॉल्यूम्स की एनालिसिस की है, केवल Volume Volume को देखा है, सिर्फ Volume को, और जो रूल सारे के सारे याद रखिएगा। नौ पंद्रह, नौ पचपन, नौ पंद्रह से लेकर के ये एग्जैक्ट नाइन फिफ्टी फाइव की कैंडल है, इसके बीच में देखिए इतनी सारी वॉल्यूम्स आई हैं और प्राइस बिल्कुल आपका गिर गया। मतलब वॉल्यूम्स के फर्क आप देखो कितना Volume का फर्क कितना आ गया है। एक तो ये सेशन और इसके बाद में पूरा ड्राई सेशन रहा, आगे चल करके बिल्कुल यहाँ पर प्राइस नेक्स्ट स्विंग ब्रेक किया आपका, स्टॉप लॉसेस लिए, पूरे दिन के स्टॉप लॉस किए और लास्ट में बिल्कुल मार्केट नीचे की तरफ चली गई। क्या हम लोगों ने सीखा इससे? Volume आई, प्राइस ऊपर गया, ये नीचे गिर गया और स्टॉप लॉस चले गया। इससे सबसे क्या सीखा? जब भी हम लोग काम करने के लिए जाएंगे ना, किसी भी ए टू जेड कोई भी स्टॉक हो, एक लिक्विड स्टॉक की हम बात कर रहे हैं, है ना, कोई भी स्टॉक नहीं, एक लिक्विड स्टॉक। आप कैश सेगमेंट के stocks पकड़ लोगे तो, तो बहुत ही ज़्यादा, कुछ कुछ stocks तो बहुत ज़्यादा परफॉर्म कर, बेकार परफॉर्म करते हैं, उनको छोड़ दो आप। यहाँ पर देखो, है ना, ये पूरा एक साइडवे मूव है, एक साइडवे स्टॉक। तो ये साइडवे का जो चीज़ अभी हमने बताई ना, ये साइडवे का एग्जांपल है। आप ऐसे किसी भी स्टॉक उठा लो, कोई भी स्टॉक उठा लो, आपको एक अंदाज़ा मिल जाए कि हाँ ये पर्टिकुलर एक स्टॉक है जो कि साइडवे है। मार्केट बंद हो जाने के बाद में तो, तो कोई भी बता देगा कि यार ये तो साइडवे है। लेकिन ये चीज़ याद रखना, अब आप, आपको ना बहुत सारे stocks की एक, एक वो पता चल जाएगी, एक हैबिट पता चल जाएगी क्या हो रहा है। तो 9:15 से लेकर के प-, प-, जब मार्केट ओपन हो रही है 9:55 की एक रेंज बन जाएगी, वॉल्यूम्स कम हो गए, एक पहली हिंट होती है, ये सबसे पहली हिंट होगी। और दूसरा, प्राइस बहुत ड्राई Volume के साथ में ट्रेड करेगा, बहुत छोटी-छोटी Volume के साथ में, मतलब एवरेज कैंडल। पहला, अभी इससे पहले जो हमने बातें बोली उसको याद करिए, ध्यान करिए, ये छोटी-छोटी कैंडल्स बनी, मतलब एवरेज बॉडी से भी कम बॉडी बन जाएंगी उनके अंदर। ये दूसरा सिम्टम होता है, खत्म, इसको हटाइए। और स्टॉक देखते हैं हम लोग जो कि बिल्कुल एक प्रॉपर एक जो स्विंग होगा, किसी भी एक स्टॉक में उठा लो आप, एक स्विंग हमें देखना है। ये क्या है, एंजल ले लीजिए आप, हायर हाई हायर लो या लोअर लो लोअर हाई। जैसे इस कंडीशन में आप मार्क करना स्टार्ट करिए, एक लो एक हाई। अब आपको एक बात बताएं, देखिए यहाँ पर आपको क्या लग रहा है, हो सकता है कई लोग जब इसके अंदर मार्किंग करें तो शायद मे बी चांस है वो ऐसे मार्किंग कर दें, लो हाई इस तरह से मार्किंग हो। कंडीशंस बहुत छोटी छोटी कंडीशंस, बहुत छोटी, ध्यान दो, फोकस कर दो, काम हो जाएगा। यहाँ पर कोई स्विंग है, एक्चुअली कोई स्विंग नहीं लग रहा है, ये मूव है, ये मूव है, एक हाई लग गया। इसके बाद में क्या हो रहा है, एक लो एक ही आपका हाई, खत्म। ये हमने मार्किंग कर ली। इसके बाद से देखिए क्या हो रहा है ना, एक ये मेरा स्विंग लगा लो और ये बन गया मेरा एक स्विंग हाई। अब आप एक काम करो, सिर्फ इस एक जगह से आप कुछ, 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 अ, कुछ पॉइंट्स, अ, फोकस में रखो, जैसे कि इस एक जगह पर, इस एक जगह पर हम लोग क्या कर रहे हैं, वॉल्यूम्स के थ्रू स्विंग्स को काउंट कर रहे हैं, वॉल्यूम्स के थ्रू अपने स्विंग्स को, अ, देखने की कोशिश कर रहे हैं। ये बन गया। अब यहाँ पर एक हाई लो हाई और ये पूरा लो। अब इसके आगे ये जितने भी आपके स्विंग्स लग रहे हैं, क्या ये मेरे स्विंग्स, ये सारे स्विंग हम लोगों के क्या स्ट्रॉन्ग स्विंग्स हैं? सेकंड वाला जो पॉइंट था अपना, strength and weakness of swing through volume price action analysis. Strength और वीकनेस हम लोग इसकी पकड़ रहे हैं कि जो भी स्विंग हम मार्क कर रहे हैं क्या वो स्ट्रेंथ या वीकनेस के अकॉर्डिंग काम कर रहे हैं नहीं है। तो आप देखो कि जितनी भी स्विंग्स हम लोग मार्क करें, जहां जहां पर भी प्राइस आपका स्विंग लगा रहा है, यहाँ पर अपनी प्रीवियस कैंडल से ज़्यादा की Volume के ब्रेकआउट हमें देखने को मिल रहे हैं। आप इसको हटा दो, सारी चीज़ें हटा दो। आप देखो कि प्राइस ने जैसे कि आपका एक, दो और ये तीन, ये दस पचास पर ये वाली कैंडल बन गई हमारी, दस पचास पर बनी। इसके बाद में कुछ नहीं करके आप सिर्फ ये देख लो दस पचास की कैंडल कहाँ है, ये वाली। इसके बाद में वॉल्यूम्स कहाँ पर इंक्रीज हो रही हैं, वॉल्यूम्स किस जगह पर इंक्रीज हो रही हैं। तो अगर हम लोग इस पर यहाँ से एक एरो, चलिए दस पचास की कैंडल मेरी, इसके बाद में आपके वॉल्यूम्स कहाँ इंक्रीज हो रहे हैं ये देखिए। एक तो ये कैंडल बन गई, दूसरा आप आगे की तरफ आ जाओ, प्राइस नीचे ये एक दो तीन नीचे की तरफ आया एंड यहाँ से देखिए यहाँ पर फिर से इंक्रीज हो गई। फिर से क्या कर रही है मार्केट, एक ट्रेंड में ले लो आप। अब कहाँ पर इंक्रीज हो रही है, इस जगह पर आप मार्क कर लो, इस ग्रीन वाली कैंडल को मार्क कर लो। अब हम प्राइस को नहीं देख रहे हैं, सिर्फ Volume को देख रहे हैं अभी। अब आप उठा लो, यहाँ पर देखिए सीधे नीचे की तरफ आ गई, इस जगह देखिए Volume आपकी इंक्रीज हो गई। एक्सपेक्टेशंस है ना, जहां जहां भी Volumes इंक्रीज हो रही है वहां हमारे स्विंग लग रहा है। इसके अकॉर्डिंग क्या हो सकता है, इन इस इसके थ्रू हम लोग क्या पढ़ सकते हैं कि जब भी वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही है, जब भी Volume इंक्रीज हो रही है तो एक एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग वहां पर हमारा एक स्विंग लग रहा है। क्या हम इन पॉइंट्स को नोट नोट डाउन कर सकते हैं? क्या हम इन स्विंग्स का यूज कर सकते हैं? जो भी मेरे स्विंग्स लग रहे हैं, अगर यहाँ पर स्विंग लग रहे हैं तो क्या वो स्ट्रांग है या वीक स्विंग लग रहे हैं? अभी तो हमने प्राइस को देखा नहीं, अब आप प्राइस को देख लो। यहाँ पर देखिए, ये देखिए एक स्विंग लगा, ये आपका नेक्स्ट स्विंग लगा, ब्लैक वाली कैंडल, यहाँ थे इस ग्रीन वाली कैंडल पर थे, ये वाली एक ही ग्रीन वाली कैंडल थी, उसके लगभग लगभग उसके पास में है आपका, ये आपका एक ये स्विंग लगा। यहाँ पर हम लोगों ने कहाँ मार्क कर लिया, ये वाला एरिया। एक्चुअली ये Volume के ब्रेकआउट हुए हैं हमारे स्विंग के ब्रेक होने के साथ, है ना, ब्रेकआउट के साथ में। और फिर कॉन्टिन्यूएशन में मार्केट फिर आपकी डाउन सीधे नीचे की तरफ गिर गई, सीधे नीचे आ गए। एक्चुअली ये कॉम्बिनेशंस होते हैं। आप इसको ऐसे समझ सकते हो कि जब भी हम लोग अपने स्विंग्स को रीड कर रहे होते हैं, अभी उसको भी देख लेंगे ना, जब भी हम लोग अपने स्विंग्स को रीड कर रहे होते हैं और जो हमने कॉन्सेप्ट्स अभी आपको बताए ना, इन कॉन्सेप्ट्स के थ्रू आप उन स्विंग्स पर वॉल्यूम्स के एनालिसिस को ऐड कर दो।
आपको आपके लोअर टाइम फ्रेम के पॉइंट ऑफ एक्शंस मिल जाते हैं। अब आपको ये समझ में आने लगता है कि जो भी मार्किंग्स हम लोग कर रहे हैं या जो स्ट्रेंथ है, वीकनेस है, स्विंग तो सभी लोग मार्क कर ले रहे हैं, सब लोग स्विंग्स मार्क कर रहे हैं, लेकिन उसमें शायद इन सारी चीज़ों का कोई यूज़ नहीं कर रहा। दूसरा, मार्केट बंद होने के बाद में मार्किंग कर रहे हैं सभी लोग, जिसको भी लगता है कि बहुत अच्छा मार्क करो, ऑफ मार्केट जैसे मार्केट लाइव हो रही है वहाँ पर सारी चीज़ें सामने आ जा रही हैं। ड्यूरिंग दी मार्केट ये सारे काम आपको करने हैं। अब से मंडे से आपका यही एक काम होगा कि जो भी फॉर्मेशंस हैं, जो भी चीज़ें अभी तक हमने आपको बताई हैं, इनका यूज़ आप करोगे लाइव मार्केट में। स्विंग्स मार्क करोगे, वॉल्यूम्स के एक्शंस देखोगे, ये देखने की कोशिश करना कि जो स्विंग आप मार्क कर रहे हो, high low high, price morning में मार्केट खुल जाने के बाद में आपको तीन से चार स्विंग ड्रॉ कर लेने होते हैं। शुरुआत के जो तीन स्विंग बनते हैं ना मार्केट के अंदर, शुरू के जो तीन स्विंग बनेंगे ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। और इन तीन स्विंग के पास में जो स्विंग आप ड्रॉ करोगे वहां पर Volume के स्ट्रक्चर्स कैसे होंगे, क्या वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं। शायद ये एंजल वन इतना आइडियल चार्ट नहीं है एग्जाम्पल के लिए, लेकिन हमने रैंडमली कोई भी चार्ट उठा करके एग्जाम्पल दिया। चाहते तो और अच्छा चार्ट जो कि बहुत अच्छी तरह से चल रहा हो उसको भी कर सकते थे, लेकिन नहीं, जो है वो सारे stocks में सेम बराबर बराबर एनालिसिस करेंगे। हमें नहीं पता हम स्टॉप लॉस देंगे तो हम एंजल वन ट्रेड कर रहे होंगे या फिर आपका एसीसी ट्रेड कर रहे होंगे। हो सकता है हम एंजल वन पर ही अपनी सारी रीडिंग्स कर रहे हों। जब भी आप मंडे से लेकर के फ्राइडे तक का आपका सिर्फ और सिर्फ यही एक काम रहेगा, स्विंग्स को मार्क कर लोगे आप, स्विंग्स को मार्क कर लोगे, वॉल्यूम्स के अकॉर्डिंग आप ये देखोगे कि जो स्विंग्स आप मार्क कर रहे हो क्या ये स्ट्रांग है या वीक है। सिर्फ इतना काम करना। शुरुआत के जो तीन स्विंग आपके लगेंगे, वन टू थ्री, ये तीन स्विंग के ऊपर ही आपकी सारी मेहनत और एनालिसिस रहेगी। बाद के उसको भी छोड़ देते हैं। लेकिन आप ये देखिए कि कुछ नहीं करके भी हम लोग अगर प्राइस को हटा दे रहे हैं, सिर्फ आप Volumes, सिर्फ Volume वॉल्यूम्स को पढ़ते जाओ तो जहां जहां भी आपकी वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं, जहां भी वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं वहां पर आप देख लो। ये देखिए जैसे यहाँ पर Volume के ब्रेकआउट हुए, ये पूरी जगह नहीं, आप यहाँ पर डिफर नहीं कर सकते। हालांकि बहुत सारे जोन बन रहे हैं, लेकिन ये देखने से समझ में आता है ये जो पूरा एक एक बंच बन रहा है, ये वाला एरिया, यहाँ पर प्रिडिक्शन लगाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है क्योंकि सारी वॉल्यूम्स तो एक एक ही स्ट्रेंथ की है, लगभग लगभग सेम है। यहाँ पर क्या होना कि वॉल्यूम्स कम होने लगे इस तरह से और फिर से बढ़ने लग जाए।
तो आप समझ लेना कोई स्विंग लग रहा है और फिर से कम होने लग जाए। अब जब ये वॉल्यूम्स आपकी कम होने लगी, कम होने लगी, समझ लेना कि रेडी हो रही मार्केट, अब अब एक नया स्विंग लगाने के लिए रेडी हो रही है। तो जैसे ही वॉल्यूम आपकी बढ़ जाए, आप मान के चलना है कि ये जो स्विंग लगा ना, ये वाला स्विंग लगा, अब ये स्ट्रॉन्ग स्विंग है, नीचे स्टॉप लॉस लगा करके ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो आप, बहुत कम चांस रहेगा कि आपका स्टॉप लॉस चला जाएगा। जितनी भी हम लोग रीडिंग कर रहे हैं, जो भी एनालिसिस कर रहे हैं, यहाँ ये देखिए पूरा है ना ड्राई है, एकदम ड्राई, पूरा साइडवे मार्केट, कोई मूव हमें नहीं लग रहा कि कोई मूव हुआ होगा। ये लीजिए, प्राइस तो देखा भी नहीं था हम लोगों ने, हो गया ना खत्म, पूरी ड्राई, कुछ नहीं होगा। और जब जब प्राइस आपका आपके सपोर्ट पर आएगा, आपको लगेगा कि अरे वाह अब ब्रेकआउट हो गया है। यहाँ पर देखिए, जैसे ये देखिए एक स्विंग लगा, यहाँ पर वॉल्यूम के ब्रेकआउट हुए और प्राइस फिर से आपको सीधे नीचे रेंज के अंदर। और ऐसे आप देखो कि ये आपका डे हाई लग रहा और ये आपका डे लो लग रहा है, मार्केट पूरी उसी के अंदर। 955 की कैंडल हो, 915 की कैंडल हो, पूरी एक रेंज बन जाएगी आपकी। लेकिन प्राइस को नहीं देखते हुए आप सिर्फ वॉल्यूम को देखो तो मॉर्निंग में, मॉर्निंग के बंचेस और बाद के ये ड्राई वॉल्यूम्स बहुत क्लियर कर देती हैं। आपका इंडिगो है ये, एक लास्ट एग्जांपल और लेंगे। हाँ, टाइम फ्रेम सूर्य पाँच फाइव मिनट का ही रहेगा। सबसे पहला जो स्विंग लगा वन टू थ्री, ये मॉर्निंग के मेरे तीन स्विंग्स लगे। इसके अकॉर्डिंग क्या चीज़ें क्लियर हो रही हैं। जो सबसे पहला मेरा स्विंग है, यहाँ पर वॉल्यूम्स देखनी है हम लोगों को, यहाँ पर वॉल्यूम्स देखनी है हम लोगों को, इस जगह पर वॉल्यूम्स देखनी है हम लोगों को। ये तीन पॉइंट मेरे मिल रहे हैं, यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होने चाहिए। चौथा, अगर इस जगह पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, जो प्राइस के ब्रेकआउट है ना, यहाँ पर वॉल्यूम के ब्रेकआउट होने चाहिए। वॉल्यूम के साथ अगर प्राइस आपका ब्रेकआउट करते, प्राइस आपका अपसाइड की तरफ चला गया और वहाँ से देखिए प्रीवियस स्विंग की रेंज के अंदर, यहाँ पर हमने क्या बताया था कि वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट कंटिन्यूएशन में हो रहे हैं, क्योंकि जब जब प्राइस हमारा स्विंग लगा रहा है वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं। इस जगह पर जैसे ही इसने स्विंग लगाया, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट अगर आपको दिख रहे हैं, प्राइस लो प्रोटेक्ट कर रहा है अपना। यहाँ पर देखिए लोज प्रोटेक्शन हम लोग कैसे देख सकते हैं कि बड़ी सी एक कोई कैंडल बनी और प्राइस उस रेंज के अंदर ही ट्रेड कर रहा है, लो को ब्रेक नहीं कर रहा है, और वॉल्यूम्स यहाँ पर कंटिन्यू, कंटिन्यू वॉल्यूम्स ब्रेकआउट हो रहे हैं। और आप देखो कि यहाँ पर अगर कोई मास्टर कैंडल हम लोग ले लें, मास्टर कैंडल का मतलब ये तो मेरी मेन कैंडल बन रही है अभी ग्यारह चालीस की कैंडल, ग्यारह चालीस के ऊपर मार्केट निकली ना, ये वाली बारह दस की कैंडल, यहाँ पर छोटी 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 से लेकिन वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट आपको दिख रहे होंगे। जैसे कि ये यहाँ पर भी वॉल्यूम का ब्रेकआउट मेरे ख्याल से होना चाहिए। ये देखिए ये वाली जो कैंडल बनी हमारी, जो भी हमने मार्क की है, इसके बाद में यहाँ से देखिए Volume के ब्रेकआउट स्टार्ट हो गए। यहाँ पर ये देखिए इस जगह पर एक हमारा नया स्विंग लगा था, तो यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए। यहाँ पर एक स्विंग लगा, इस जगह पर देखिए वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए। फिर कहाँ पर लगा था, इस जगह पर देखिए स्विंग लगा, यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए। फिर प्राइस ने यहाँ पर एक नया स्विंग लगाया, यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए। ये तो स्टार्टिंग ही है, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहा है, स्विंग Volume के ब्रेकआउट। प्राइस ने देखिए इस वाले स्विंग को अपसाइड की तरफ ब्रेक किया, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए, एक नया स्विंग लगा, नया स्विंग लगा यानी कि Volume के ब्रेकआउट हो रहे हैं, एक नया स्विंग लग रहा है। प्राइस वापस रेंज के अंदर, यहाँ पर भी देखिए एक नया स्विंग, मान सकते हैं ना इस वाली कैंडल को, क्योंकि इसके नीचे तो मार्केट गई ही नहीं। ये ग्यारह चालीस की कैंडल इसके नीचे नहीं गई, ये भी हमारा एक स्विंग है। जैसे ही प्रीवियस ये वाला जो मेरा स्विंग था, यहाँ का लो प्रोटेक्टेड हाई ब्रेक, यहाँ पर देखिए Volume के ब्रेकआउट हो गया, प्राइस ऊपर गया, प्राइस नीचे गया, छोड़ दो इसको। एनालाइज कोई भी चार्ट आप करो, how to analyse volume in trading, इस तरह से हम लोग फिर ट्रेडिंग में वॉल्यूम्स को एनालाइज करते हैं। पता है अभी इसमें, अभी तो पूरे पूरे चार्ट को हम देख रहे हैं, बाद में एक एक कैंडल को देखेंगे। डेली टाइम फ्रेम पर वॉल्यूम्स की रीडिंग करेंगे, लोअर टाइम फ्रेम पर वॉल्यूम्स की रीडिंग करेंगे। ये तो कुछ नहीं है, अभी धीरे धीरे हम लोग आगे चल करके ना काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो कि डिस्कस करेंगे। ये तो कुछ एग्जाम्पल थे, जो भी चीज़ें अभी हमने आपको ड्राइंग में समझाई थी वो इसके लाइव एग्जाम्पल थे चार्ट्स के ऊपर। ऐसा मत करना कि जब मार्केट आपकी खुले तो आप चार्ट को बिल्कुल बंद कर दो, जहाँ पर भी Volume के ब्रेकआउट हो रहा है आप ट्रेड मार दे रहे हो। नेकेड प्राइस से भी ट्रेड नहीं हो जाएगा और naked Volume से भी ट्रेड नहीं हो जाएगा, दोनों को मिला करके हम लोग काम करेंगे। Volume हमको एक्स्ट्रा कंफर्मेशन देता है ट्रेड करने की। तो पहले हम लोगों को बहुत सारा समय एनालिसिस के अंदर एनालिसिस करने में निकालना होगा पंकज जी। तो शुरुआत में जितनी भी एनालिसिस आप करो वो इसको लेते हुए करो, इसके साथ ही साथ करो, धीरे धीरे करके आपको समझ में आने लगेगा कि हाँ हम लोग सही जगह पर वॉल्यूम्स के एनालिसिस कर रहे हैं। जब हम लोग इस तरह से काम करते हैं तो फिर उसके अंदर आपको धीरे धीरे इंप्रूवमेंट दिखाई पड़ेगा। ENTRY फॉर्मेशन यूजिंग Volume, अभी जो हम फॉर्मेशन आपको बताएंगे ना, इस फॉर्मेशन का जो यूज़ करना है टाइम फ्रेम पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर हम इसका यूज़ करते हैं। इसके कुछ रूल्स होते हैं। देखिए रूल्स, सबसे पहला ये जो फॉर्मेशन है आपकी, ये थ्री तीन कैंडल से मिलकर के फॉर्म होगी, तीन कैंडल्स होंगे जिसमें जो सबसे पहली है वो होती है आपकी, ये समझ में आया ना, तीन कैंडल बनेगी, पहली कैंडल हमारी ग्रीन होगी, बाकी दोनों कैंडल्स मेरी रेड होती है। ये है प्राइस। और अब वॉल्यूम्स, Volume देखिए इसमें क्या होती है, सबसे पहली ग्रीन कैंडल बनती है वो नॉर्मल नॉर्मल। सेकंड कैंडल की जो Volume होगी वो लार्जर देन थर्ड जो कैंडल बनती है, इनको देखने की जगह कौन सी होती है अपना प्री, ये याद रखिएगा। डेली टाइम फ्रेम पर मार्क करने की काफ़ी सारी टेक्निक्स हम आपको बता चुके हैं, उन टेक्निक्स का यूज़ करो। इसके अलावा जो टेक्निक्स हम आगे चल करके आपको बताएंगे ना, उनका भी यूज़ आपको करना होगा। वन टू थ्री, तीन कैंडल बन रही है। फर्स्ट कैंडल अगर हमारी है, सेकंड कैंडल, अब इसमें ये याद रखना कि फर्स्ट वाली कैंडल के नीचे अगर क्लोजिंग नहीं भी है तो चलेगा, अगर एक विक भी निकल करके आ रही है तो चलेगा। एक होता है मेरा हाईएस्ट हाई पॉइंट, एक होता है मेरा lowest low point, highest high और लोवेस्ट लो। Volume अब देखोगे तो फर्स्ट वाली कैंडल की Volume एकदम नॉर्मल, सेकंड वाली की लार्जर, क्या था, larger than first candle, third वाली की लार्जर देन, समझ गए ना। ये तीन Volume हमें चाहिए इंक्रीजिंग वे में, और ये तीन प्राइस कैंडल्स होती हैं। एक्चुअली होता क्या है कि ये जो मेरा स्विंग हाई लगता है, स्विंग हाई ये होता है एक, जो लो लगता है मेरा ये बन जाता है एक। प्राइस अगर आपका आपके इस वाले लेवल से अप साइड की तरफ की मूवमेंट्स दिखाया, अगर इसने अप साइड के मूवमेंट दिखाया ना यहाँ से, तो ये ऊपर, अगर इसने डाउन साइड के मूवमेंट दिखाया ना तो यहाँ से प्राइस नीचे। बट हमें इस वाली फॉर्मेशन का जो यूज़ करना है, हम लोग डेली टाइम फ्रेम यानी कि जो मेरा प्री डिफाइंड एरिया होगा, हम उसी जगह पर अपनी इस फॉर्मेशन का यूज़, जो वॉल्यूम्स होंगी वो बढ़ते क्रम में होती है, ठीक है। फर्स्ट कैंडल ग्रीन, बाकी की दोनों हमें सिर्फ Volume देख लेना आप, प्राइस इतना मैटर करता ही नहीं एक्चुअली इस फॉर्मेशन के अंदर, क्योंकि Volume बहुत स्ट्रॉन्ग रोल प्ले कर देती है। छोड़ दो कोई स्टॉक कोई भी टाइम फ्रेम, फाइव मिनट का फिलहाल अपना फिक्स है, लेकिन कोई भी स्टॉक कोई भी टाइम फ्रेम आप लगा लो। फर्स्ट रेड कैंडल होनी चाहिए, बाकी दो मेरी ग्रीन कैंडल बन रही, बट तीनों ही कैंडल्स हमारी बढ़ते हुए क्रम में हो। फर्स्ट रेड, दो ग्रीन, या फिर फर्स्ट ग्रीन बाकी के दोनों रेड, जैसे कि यहाँ पर देखिए फर्स्ट रेड बाकी के दोनों ग्रीन, बन गया ये स्विंग, ये स्विंग ही बनेगा आपका। कहाँ गया ये तो ऑलरेडी हम लोग देख चुके थे, ये तो हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। और दूसरे स्टॉक लेते हैं कोई, जो भी बातें हम बोल रहे हैं शायद हम तीन चार बार तीन चार बार रिपीट कर चुके हैं, इसको नोट कर लेना, भूल जाओगे आप, हमें, हमें ऐसा लग रहा है। फर्स्ट कैंडल ग्रीन, दो रेड, ये क्या बना, फर्स्ट कैंडल ग्रीन बाकी की दो, ये बन गया आपका स्विंग। रेजिस्टेंस, अभी प्राइस नहीं देखा हमने, सिर्फ ये लीजिए एक दो तीन, हाई हाई नहीं, हमने मार्किंग गलत की थी। अगर फर्स्ट कैंडल मेरी ग्रीन है तो ये रेड, नहीं सही तो किया था, सही है। अब देखिए ये बन गया आपका एक लोवेस्ट लो पॉइंट और ये बन गया आपका हाईएस्ट हाई पॉइंट। चली गई मार्केट, छोड़ दो, सिर्फ जो फॉर्मेशन हमने बोली उस फॉर्मेशन को पकड़ लो और जो स्ट्रक्चर बताया ना उसको याद रखना बस। यहाँ क्या है, ये देख चुके हैं हम लोग, हाँ ये हो गया। और स्टॉक ले लीजिए, अशोक लेलैंड। <laughs> जो गए उनको जाने दीजिए, Recording वगैरह हम नहीं देंगे, Recording किसी को नहीं देंगे। मैं होगा ना, सोच रहा हूँ कि चलते हैं, बारह बज चुका है, सोते हैं चल के, Recording ले लेंगे बाद में। ये देख रहे हैं एकदम जो चीज़ अभी हमने आपको बताई, बिल्कुल साइडवे, अचानक से स्पाइक आ गई, पूरा साइडवे मार्केट हो गया। आप देख लेना बजाज ऑटो ना, ये बिल्कुल ड्राई Volume है, अचानक से Volume आ गई। यहाँ पर इसने स्टॉप लॉस हंट किए होंगे, बाद में फिर से ये साइडवे मे भी अभी हमने प्राइस नहीं देखा, लेकिन होना यही चाहिए। प्राइस आपका साइडवे, Volume के ब्रेकआउट भयानक वाले, ऊपर की तरफ मार्केट गई और वहां से फिर से नीचे सीधे डंप कर गई। कोई बड़ा मूव हुआ इसके अंदर? आप Volume को हटा दो, आप प्राइस को देखो, कोई बड़ा मूव हुआ इसके अंदर? ये और ये खत्म हो गई मार्केट यहाँ पे। और Volume में क्या दिख रहा है? ये बड़ी Volume, ये बड़ी Volume. एक्चुअली जो बड़ी Volume है ना, यही तो हमें बता रही है। जो साइडवे जोन है सिर्फ स्टॉप लॉस हंटिंग ही चलेगी, छोड़ दो ऐसे स्टॉक। बारह के बाद हमें ट्रेड नहीं करना। ये बड़ा साइडवे देखिए, यहाँ पर भी पूरा है ना साइडवे, पूरा ये साइडवे ही होना चाहिए, साइडवे। ये मूवमेंट हो गई दस बजे की, ख़त्म हो गई मार्केट यहाँ से, कोई बड़ा मूव नहीं है। जितनी चीज़ हमने आज आज बता दी है ना, जितनी चीज़ें इसकी प्रैक्टिस में हमें लग रहा है आपको कम से कम पंद्रह बीस दिन लग जाएंगे, कम से कम इतना टाइम लगेगा ना। तो हम एक बार बोल रहे हैं ये सुन के समझ में आएगा, ना ही एक दिन की प्रैक्टिस में आपको समझ में आएगा, इसमें बहुत टाइम जाएगा आपका, उतना समय नहीं है अपने पास। एक हफ्ते का टाइम रहेगा, उतने में ही प्रैक्टिस करनी है, उतने में ही करना जो करना है। ये देखिए एक दो तीन, ये स्ट्रक्चर नहीं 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 ये गलत हो गया। फर्स्ट रेड के बाद में दोनों ग्रीन होने चाहिए। ये आपका एक दो तीन, ये बना स्विंग, ये स्विंग एरिया बना। नहीं ना, उसको देख लेते हैं आगे की तरफ, ठीक है, नहीं गया फिर उसके उसके बाद में देखिए फिर मार्केट नीचे की तरफ नहीं गई है। ये बन गया स्विंग, सीधे अप साइड की तरफ। क्या हो रहा है, प्राइस ऊपर चला गया नीचे चला गया, हम लोग ये देख ही नहीं रहे। हम सिर्फ ये देख रहे हैं कि जो फॉर्मेशन में बताइए ना, ये क्या काम काम क्या कर रही है, एक्चुअली स्विंग क्रिएट कर रही है। और ये पूरी की पूरी रिलेटेड है अभी जो हमने तीन पॉइंट्स आपको बताया ना, understanding market structure through volume swing analysis, strength and weakness of swing through swing through volume of price analysis, how to analyse volume in trading, volume of price के एनालिसिस अकॉर्डिंग ये सारी चीजें जो हमने स्विंग्स पर आप लोगों को करने के लिए बोली ना, इससे रिलेटेड है ये। क्लास खत्म हो, जो भी पॉइंट आप लोगों ने नोट किए हैं उन नोट्स को एक बार रिवाइज करो, देखो, समझो, लाइव मार्केट में इसकी प्रैक्टिस करो। सालों साल हमने इंफॉर्मेशन की प्रैक्टिस की है, इन प्राइस एक्शंस की प्रैक्टिस की है। एक बार बताने से और दो बार तीन बार आप प्रैक्टिस कर लोगे, उससे भी नहीं, आप महीनों प्रैक्टिस करो वो भी कम पड़ जाएगी। हो सकता है आधे लोगों के तो सर के ऊपर से बात गई होगी, क्या बोल के मैं समझ नहीं आया, स्विंग हाई ये वो Volume वगैरह। कुछ लोगों को मे भी समझ में आओ, अच्छे से समझ में आओ अगर उन्होंने कोशिश की होगी तो। हम ये उम्मीद यही आशा करते हैं कि जो भी चीज़ें अभी हमने बताई वो आपने सारी नोट करके रखी है, अब उसको रिवाइज करके और जो भी रहेगा उसकी लाइव मार्केट में प्रैक्टिस आप स्टार्ट करोगे करना, रिजल्ट देखना, बहुत अच्छा परफॉर्म करने लगोगे धीरे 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 करके। बाकी कोई शॉर्टकट नहीं है, कुछ भी नहीं। कहीं पर भी लग रहा है ना यार ये समझ में नहीं आ रहा, हटो हटो, चले जाओगे आप फिर। सूर्य फोर्थ कैंडल है ही नहीं, चार तीन ही तो कैंडल है। फर्स्ट रेड बाकी दोनों ग्रीन, फर्स्ट ग्रीन बाकी दोनों रेड, बस तीन ही कैंडल हैं। चलिए साढ़े ग्यारह हो रहा है, बारह बजने वाले हैं, तो आज की क्लास हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं। कल आप लोगों को जो नोटिफिकेशन है ग्रुप में हम शेयर कर देंगे, सेंड कर देंगे, सब लोग रिजॉइन करिएगा। आज से रिलेटेड जितने क्वेश्चन आंसर है हम लोग कल अपने पूछेंगे, जो भी जो भी डाउट वगैरह है तो वो कल के सेशन में क्लियर कर देंगे, ठीक है। फिलहाल मेरा जो काम था वो लगभग लगभग नाइन्टी नाइन, नाइन, नाइन्टी परसेंट तक लगभग ख़त्म हो गया। अब जो बचता है वो आपका है प्रैक्टिस का, और प्रैक्टिस में ये मान के चलना टाइम बहुत जाएगा, बहुत टाइम जाएगा, ठीक है। फिर गुड नाइट, थैंक यू सभी लोगों को, और कल के नोटिफिकेशन आप लोगों के पास आ जाए।